राजस्थान में पिछली कॉंग्रिस सरकार को गिराने की साज़श के कथत शर्यंतर वाले फोन टापिंग मामले में बड़ा खुलासा हुआ है फोन टापिंग मामले में कानूनी कारवाई में फसिप पूर मुख्यमंतरी अशोग गहलोत के OSD लोकेश शर्मा ने बड़ा खुलासा किया है शर्मा ने कहे कर हंगामा मचा दिया कि कॉल रिकॉर्डिंग वाली पैन ड्राइफ खुद मुख्यमंतरी अशोग गहलोत ने उन्हे दी थी के ही एक मंतरी टीटी कृष्णा माचारी ने फोन टाप होने का भी आरोप लगाया था इसके बाद 1988 में करनाटक के सीएम रामकृष्ण हेगडे की सरकार पर फोन टापिंग का आरोप लगा और उन्हें कुर्सी तक छोड़नी पड़ी 1991 में चंदर शेखर को फोन टापिंग के कारण ही प्रधानमत रिपद से हाथ धोना पड़ा था मुलायम सिंग यादव, शरत पवार, नीतीश कुमार ना जाने कितने नेताओं ने समय समय पर फोन टापिंग के आरोप लगाए है साल 2021 में पेगसिस का जिन भारत में जासूसी को लेकर बुचाल ला दिया था एक रिपोर्ट में खुलासा किया गया था कि भारत सरकार ने इसराइली स्पायवेर पेगसिस के जरीव पक्षी नेताओं की जासूसी कराई है और इसमें मौझूदा कई नेताओं के नाम है फोन टापिंग और जासूसी में अंतर होता है अगर आपके फोन की जासूसी हो रही है तो आपका पूरा डेटा चुराया जा रहा है जो आपके फोन में माझूद है फोन टापिंग का सीधा मतलब यह है कि दो शक्स के बीच की बाद कोई तीसरा सुन रहा है फोन टैपिंग को वायर टैपिंग या लाइन बगिंग भी कहा जाता है अगर कोई तीसरा व्यत्ती बिना इजाज़त के आपकी वादचीत को सुनता है तो ये फोन टैपिंग है अब सवाल यह आता है कि क्या भारत में फोन टापिंग करने की इजार्ज़त है फोन टापिंग को लेकर देश में क्या कानून है आपको ये भी बता देते हैं भारत में दे इंडियन टेलिग्राफ फैक 1885 के तहट फोन टापिंग की जाती है केंद्रिया राजे सरकार को अगर लगता है कि सार्वजनिक सुरक्षा पर खोई खत्रा है या फिर देश की संप्रूबता पर खत्रा है तो फिर वे या फिर किसी हिंसर घटना को रोपने के लिए वो फोन टापिंग की परमिशन दे सकते हैं हाला कि इसमें प्रेस को लेकर एक अपवाद है अगर कोई प्रेस मैसेज किसी सरकार द्वारा मानेता प्राप्त समवादाता की तरफ से भेचा गया है तो इसे इंटरसेप्ट करने की कोशिश नहीं होगी हाला कि यह अजादी प्रेस को तब तक है जब तक इसे प्रतिबंदित नहीं किया जाता 2007 में The Indian Telegraph Act 1885 का संशोधन किया गया संशोधन ये हुआ कि अगर केंदर से फोन टापिंग की मंजूरी लेनी होती है तो इसकी मंजूरी ग्रह सचीव देगा और राज्यों में फोन टापिंग की मंजूरी राज्यों के ग्रह सचीव दे सकते है 19 नवंबर 2019 को केंदर सरकार ने कहा था कि देश में 10 अजेंसियों के पास फोन टापिंग के अधिकार है ये 10 अजेंसिय कौन सी है वो भी आपको बता देते हैं सबसे पहले Intelligence Bureau, उसके बाद Central Bureau of Investigation, Enforcement Directorate, Narcotics Control Bureau, National Investigation Agency, Central Board of Direct Taxes, Research and Analysis Wing, Directorate of Signal Intelligence, Directorate of Revenue Intelligence इसके अलावा दिल्ली पुलिस कमिशनर को भी अधिकार दिया गया है हाला कि फोन टापिंग से पहले ये अजेंसिया ग्रह सचीव के अनुवती लेती है CVI और वित मंतराले को बिना ग्रह मंतराले के इजासत के भी 72 गंटे तक फोन टाप करने का अधिकार है बता दे, देश में फोन पर बादशीत को नीजिता के अधार से जोड़ा जाता है नीजिता के अधिकार का उलेक सविधान के अनुझेद 21 में भी किया गया है हाला के विशेश परिस्ति में सरकार को फोन टाप का अधिकार दिया गया है भारत में अक्सर फोन टापिंग को लेकर सवाल उठता रहा है दुनिया के बाकी देशों में भी सियासी नफा नुकसान के लिए इसका जम कर इस्तमाल हुआ है साल 1982 में आयरेस टाइम्स के रिपोर्टर ने देश के पूर कानून वंत्री पर फोन टापिंग का आरूप लगाया था ये मामदा भी काफी चट्रेत हुआ था बेरहाल आपका इस वीडियो पर क्या कुछ कहना है हमें कॉमेंट बोक्स में जरूर बताएं वागे देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बनेरे मारे साथ TV9 डिजिटल पर